नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है मनोज आप देख रहे हमारा चैनल एक्सवर्ट टिटूरियल आप सभी का हमारे यूटूब चैनल एक्सवर्ट टिटूरियल में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज पेपर जो हुआ है हमारा आठ डिसमबर 2019 को इस पेपर का जो अभी अफिशियल आंसर की तो नहीं आई है परंतु हमने जो अपने बुद्धी विवेक के नशार आंसर की तयार की है उसको हम आपके सामने पेश कर रहे हैं इसके आदार पर आप अपने पेपर को चेक कर सकते हैं मिलान कर सकते हैं और अफिशियल आंसर की आएगी उसमें थोड़ा साथ दो एक नंबर का फर्क हो सकता है यह अफिशियल नहीं है परंतु इसे अनुमानित है इसे आप अनुमान लगा सकते हैं हां कोशिस की गई है कि यह सबसे जादे सटीक से सटीक हम आपको आंसर दें दोस्तों इस जो मैंने यह जो वीडियो अपलोड की है इस वीडियो में मैंने बालविकास, मैथमेटिक्स और ईवियस, फिर हिंदी, फर्स्ट लेंगेज, अंग्रेजी सेकेंड लेंगेज और संस्कृत सेकेंड लेंगेज को चेक किया है तो दोस्तों हम सुरू करते हैं फिर एक एक करके देढ़ करना करते हुए क्योंकि आपके अंदर जिग्यासा प्रवल है कि पहले सबसे पहले मैं देख लूँ कि मेरे किते नंबर आने वाले हैं तो दोस्तों यह जो मेरे पास सेट है यह सेट सी है और मैं इसको पढ़ूंगा और आंसर दूंगा इसको आंसर को डिसकस नहीं करेंगे क्योंकि डिसकस करना तो जब बनता है जब ऑफीसियल आंसर की आजाए शुरू करते हैं और हम लोग चेक करना शुरू करते हैं दोस्तों यह जो सेट है हमारे पास सेट पी है आपके पास कोई और भी हो सकता है तो दोस्तों इसमें आंसर प्रशन आगे पीछे दिये रखे ह दोस्तों पहला प्रस्ण जो हमारा है चात्र केंदित सिच्छा सास्र की क्या विश्ष्षता है तो इसमें लिखा है यंत्रवत याद करना योग्रा की आधार पड़ विद्यार्थियों को नामांकित करना रथावर्गी करना केवल पाठ पुस्त को पर निर्वर होना तो दोस दोस्तों इसमें अंसर है हमारा पहला वाला तो फिर इसके बाद हमारा तीसरा वाला जो दोस्तों है दोस्तों हमारा तीसरा जो प्रशन है सरचनावादी धाचे में अधिगम प्राथमिक रूप से प्राथमिक रूप से तो इसमें दोस्तों जो ऑफ्षन है आंसर जो है मैं सीधे आंसर ही डारेक्ट बता रहा हूं मैं टाइम ज़ादा आपका नहीं ले रहा हूं कि इसमें जो आंसर है वो है अब वो धन पर करिया दोस्ते इसमें चौथा वाला फिर प्रसंद दिया है अने गटनाओं के बारे में बच्चों के द्वारा बनाये गए सहजान वू सिद्धानतों के संदर में एक सिद्धका को क जलते हैं दोस्तों यह सैट सी है और अपका कोई और भी हो सकता है प्रस aja gotta कि किं दिश्यों को अधीकम زाकी दारी करने के लिए लगातार पुरुष्कार्द परियोग करने प्रभाव को रवता है तो इसका जो उत्तर रहनेवाला है बो है इसका दूसरा भाला फिर दोस्तों जो uğaczego फिस चाहता वाला प्राश्न है स्ंछाना वादीश्रणा के अनजवार के बारे में निमलिखित कफनों में से कौन सा सही है तो दोस्तों इसमें जो प्रश्ण है इसमें जो उत्तर हमारा रहने वाला है वो है दूसरा दूसरा ये अधिगम शक्रिय बिन्योजन के द्वारा ग्यान की सिनसना की प्रक्रिया है दोस्तों इसके बाद हमारा जो सात्मा प्रस्न है ये सात्मा प्रस्न है विद्यारतियों को इस पस्ट उधारण एबम गर उधारण देने के क्या परिणाम है तो दोस्तों इसका जो प्रस्ण रहने वाला है उत्तर रहने वाला है ये तीसरा वाला उत्तर रहने वाला है नेक्स राम चलते हैं आठमे प्रस्ण की ओर दोस्तों एक प्राश्मीक विद्दैलिये की अध्यापिका बच्चों को पुरभावसाली समस्या समाधान करता वनने के लिए किस प्रकाय प्रोसाहित कर सकती है तो दोस्तों इस जो हमारा आठमहा प्रश्ण है आठमहा प्रश्ण का उतर जो है यह दूसरा वाला है इसमेंगे लिखका हुआ है बच्चों को सहजान भूत अनुमा लगाने के लियए प्रोस्ताहिध करके तथा उसी पर आधारित विचार मन्थन करके दोस्तों इसके बाद जो हमारा नम्मा प्रश्ण है नम्मे प्रश्ण में इन्होंने कुछ फिल्वा प्रश्ण होई को समझ को किस प्रकार उबारा सहच कर सकते हैं तो दोस्तों इसका जो आंसर है इसका और इसका अंसर हमारा जो सही है वह दूसरा वाला सही ठीक है दोस्तों फिर इसके बाद हम लोग चलते हैं अपने ग्यार्मे प्रशन की ओर ग्यार्मा प्रशन है बैक्ती विभनताओं का प्रात्मी करण क्या है यह हमारा जो आप्शन है इसमें जो सही आप्शन है वो हमारा है दोस्तों दूसरा वाला ठीक है दोस्तों इसके बार्में पर चलेंगे दूसरा वाला जॉप्शन है वो दोस्तों है अनुवांसिक आइबम परियावाने के बी जटिल प्रास पारस परिक क्रिया फिर इसके बाद हम बार्में प्रशन के और चलेंगे निम्लिकित में से कौन सा दुतियक समाजी करण की अजनसी का उधारण है दोस्तों जो हमारा विद्याले होता है वो दूसरा होता है और परिवार जो होता है वो हमारा प्रसम होता है इसलिए विडिया जो हमारा दूसरा हो जाएगा हमारा तेरमा हमारा है निम्लिकित अब्धी में से किसमे साजीक ब्रदी और विकास ती ब्रगती से घटित होता है तो दोस्तों साजीक ब्रदी और विकास जो हता है हमारा जो सहस्वा अवस्था में तीब्रगती से होता है यह तीसरा वाला उप्शन हमारा सही होगा दोस्तों इसके बाद हम चलते हैं अपने चौथे प्रस्णिक चौधुमें प्रस्णिक और निम्रिकत में से कौन सा विकास का सिद्धान इसमें से कौन सा नहीं है तो दोस्तों इसका option है हमारा दूसरा वाला विकास सारभॉमिक है तता सांस्कृतिक जंदर्ब में इसे कलखा प्रवावित नहीं करते ठीक है तो इसके जो अप्शन हमारे जो 14 वाला था इसका दूसरा अप्शन हमारा सही था आप चलते हैं दोस्तों हम अप्शन नंबर 15 की और दोस्तों हमारा 15 है करचा में परचर्चा के दौरान एक सिच्चत प्राया लड़ की बारी था एवम जेंडर भूमिका अनुरूपता को कम करने के लिए निम्लिखित में से कौन से पध्धती प्रभाव साली है तो इसमें हमारा ऑप्शन जो सही है पोहत तीसरा जेंडर पक्षबात के बारे में चर्चा करना ठीक है फिर हमारा सत्रमा प्रस्ण है जो ऑप्षण चोधा वाला है वो ली बाइगोर्स की है परस्ण अठारहा है वो है हमारा भासा के अर्जनमा विकास के लिए सरवादिक सम्भी दंसी अवधिक कौन सी है तो इसमें हमारा जो अप्षण होगा वाला साही हो जाएगा प्रभबिक वाल युश्था फिर 59 मा हम प्रशुक्त दिया है और धोग बनावा थे तो इसमें चौथमा आफस आफशन जो चौथा है लाश्ट आफशन है फॉर्थ आफशन सामाजी करनुवान अभी विन्यास तो यह वाला हमारा सही है इसके बाद दोस्तों हम चलते हैं अपने कोस्टन नमबर 20 की ओर यह दोस्तों मारा कोस्टन नमबर 20 निम्लिखित व्यभारों में से कौन सा जीन प्याजी के द्वारा मुर्थ संक्रियात्मक अवस्था को बिष HOYT करता है तो दोस्तों इसमें संक्चन अभं समावेशन सब्द हम पढ है फिर इसके बाद में 21वा बच्चों के संग्यान Ambistory की सरचनास तो हमारा प्याजी की चैसे schema जिसको हम लोग संप्रत्य हिंदी में बोलते हैं यही था उन्होंने इसी पर बात की था जह हम लोग सीख जाते हैं तो हमारे मस्तिष में एक schema बन जाता है तो दोस्तों हमारा तीसरा option इसमें सही है फिर दोस्तों यह लिखा हुआ है हमारा question number हमारा बाई से इसमें लिखा है जिक्सा पसंद जिक्सा के लिखा है जिक्सा पहली को करते समय पांच वर्सकी नजमा स्वैम से बातें करती है नीला टुकडा कहां है नहीं वाला नहीं यह वाला नहीं गाढ़े रंग वाला जिससे यह जूता पूरा बन जाएगा इस प्रक यह वाला तीसरा वाला इसमें ऑप्शन सही होगा बच्चों को संकेत देना तथा आशकता पढ़ने पर सही योग परदान करना नहीं में से किसका उधारन है तो दोस्तों इन्होंने बोला ना पाड धाचा यानि इसके फोल्डिंग आप लोग मचान बनाना इसको बोलते है यही है इसका option number 2 इसमें सही है तो दोस्तों इसके बाद फिर हम लोग चलते हैं अपने question number 24 की और इसमें लिखा है रूही हमेशा समस्या के एकाधिक समाधानों के बारे में सोचती है इसमें से काफी समाधान मौलिक होते हैं रूही किन गुणों का पदशन करती है तो दोस् स्थान अपने आप स्वय विचार करता है और अपनी आप सोचता है और बहुत से इसमें क्या होता है अनि एक अधिक समाधानों के बारे में सोचता है दोस्तों इसकी बाद हमारा कोशन नंबर 25 है ठीक तो इसमें पिर इसके बाद में हमारा 26 से पुछा गया है यह, हमारे पुराने प्रीविएस प्रशनों सेתי旬 कई तो इसके बाद दोस्तों हम लोग चलते हैं अपने बाल विकास के last question की और fourth last question है हमारा है यह लिए पठन वैफल बच्चों के प्रात्मिक लक्षन क्या है बस यह हिंदी रुपांतर इनने थोड़ा कठिन कर दिया है इसका सब्दावली थोड़ी कठिन कर दिया है बैसे यह डिसलेक्सिया ही है पठन विकार ही है इसको हम सकते हैं हम लोग धारा प्रभा पढ़ने की अक्षमता ठीक है इसके बाद दोस्तों हम लोग चलते हैं अपने question 28 की और सिक्षा का अधरिकार अधरियम 2009 में लिकित की समावेशी सिक्षा की अवधाना निम्रिकित में से किस पर आधारित है तो दोस्तों इसमें क्या होता है क कि यह हमारे जो बच्चे हैं समावेशी बच्चे जो हैं इनको क्या करना है इनको साइक सिक्षा उप्रद्द कराओं मुक्यधारा से जोड़ दो क्योंकि यह बच्चे जो है अपना जीवन यापन कर सकें तो इसमें दूसरा वाला जो option है यह सही होगा दोस्तों इसके होगा हमारा वो option हमारा सही होगा कौन सा वाला दूसरा वाला अपने सिक्षण पदितियों पर विचार करना चाहिए बच्चों की सभागता में सुधार करने के लिए नय तरीके ढूंडने चाहिए तो दोस्तों से option 29 में हमारा जो होगा दूसरा वाला सही होगा एक लागू करनी है जिस तरह से पको पढ़ाना है तो उसका पहले से त्यारी कर लेनी चाहिए तो हमारे तीस question दोस्तों ही हो गए है इसमें आपके कितने सही है हमें करके जरूर बताएगा दोस्तों अब हम चलते हैं mathematics की और mathematics में हमारा जो पहला प्रशन है दोस्तों हम आपको बता दें यह हमारा सेट सी है ठीक है और primary का है कक्चा एक से पांच वाला सेट सी की हम दो बात कर रहें और उसमें हम जो आंसर की आपको दे रहे हैं यह हमारे बुद्धी विवेक पराधारीत है हमने अपनी मेहनत से इसको बनाया है दूड़ा है दोस्तों मैं आपको बता आपके एक-दो माक्स का अंतर हो सकता है दो निम्निक değil में से किसे बिंदा रचनावादी गरति एक्छा एक्च का लत्षन नहीं माना जा सकता है प्रात्में तो इससमें हमारा प्रकार की पर इक्ष्छा का उत्रिक का उत्यव्य की आप्श्य होगा नमबर पहला से हो जाएगा इसके बाद हमारा 32 32 वाला कोस्टन जो है निमिकत में से कौन से कथन की सहमती गड़ित के सनसिनात्मक यह रसनावादी दिस्टी कोंड से की जा सकती है तो दोस्तों इसमें जो आप्शन जो हमारा होगा वह मानस दर्शन गड़ित का बच्चों में 3 वी मी समझ को विक्षित करने के लिए उप्यूगते हैं तो दोस्तों इसमें जो आप्शन दिया है बोतल यानि जो भी बस्तुएं है वो त्रीव मी होती है जो मूर्त रूप में उनको दिखा जा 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 त्रीव मी यानि बस्तू के बोतले के ऊपरी के संबंद में निमिकित में से त्यास सही नहीं है इसमें आप्शन जो हमारा है यह है विद्यार्थी की सामाजिक आर्थिक प्रश्ट भूमी का गडित के निस्पादन पर असर होता है तो दोस्तों यह हमारा जो पहला वाला है यह हमारा सही नहीं है 34 वाले में इसके बाए तो दोस्तों इसमें लिखाए मेरे पास चो पिंसिल है हमारा इसके पास और होंगी तो दोस्तों ये है हमारा है कुछसुशन कूछ सन्की आरभि दे गंत्र में पढ़ाली है इसमें हम लोग 9 अंकों का प्रयोग करते हैं जीरो से लेकर 9 तक तो इसमें हमारे 10 हैं इसलिए दास्मीक भी बोलते हैं दोस्तों लेकिन इसमें एक आप्शन दिया है इसमें लिखाया दो का पढ़ाली का पालन के जाता है यानि जीरो दो बाइनरी होती दोस्तों इसका जो अप्शन होगा बहुरा है अध्यापक को प्रारमे में सरल अकरतियों की इस परिभासा देना और उधारण दिखाने चाहिए तो जी अमूर्थ हो जाएगा दोस्तों तो यह सही हमार लिए है प्रात्मीक भी बच्चे इसी तरह से सीखते हैं इसके बाद तो सिस्तों हमारा जो muitुष्ट हम्स tv दोस्तों नमबर 38 को साल गणा जो कह रहा है वो हमारे मुह निकट में से 39 है तो दोस्तों इसमें जो क्या लिखा है सुपर बाजारे में सब्सक्राइब के मूली की सूची निम लिखेता है तो इसमें सब्सक्राइब तमाटर है आलू है गाजर है लौकी मिर्चिन का भाव दिया है फिर इसका कितना खड़िदा गया और बताया है कि 200 रुपए दिये कितने रापस मिलेंगे तो इसका जो आंसर है करके जो नीचे दिखाया गया यह सही भी निकाला है यह जो हमारा आंसर जो आने वाला है 80 7.5 यानि चोथा आंसर इसका सही है । दोसतों इसके बाद हम लोग चलते हैं अपने question number 40 की और question 40 है मैं दो अंकों की संख्या हूं दाही के स्थान पर अंक और एकाई के स्थान पर अंक कर्मिक अभाज है और करमिक अभाज है अंकों का योग तीन और चार का गोड़ ज़े इसका मतलब वो हमारा आफशन कौन सा है दिखिए 5-75-12 son का भी और खुझे और के और शारे श intent 7 सही होने वाला है तो हमारा30 वाला भी सoh होने वाला है तो दोस्तों हमारा चालिस वाला भी सही हो गया इसके बाद दोस्तों हम लोग चलते हैं किर इपटार रेलीवे स्टेशन पर क्लिप्स का अब तो दोस्तों यहां पर आम गाडी की पार्किंग करते हैं तो उसे अपना जिक रेट लिस्ट लगा रखी है कितने किती देर के लिए पार्किंग करेंगे कितना रुपिया आपको देना पड़ेगा तो इस जो रेल बेश्टेशन पर कार पर्किंग का रेट है दो गंठी तक 50 दो गंठी से ऊपर 5 गंठी 75 रुपिया तो उन्हें दे रखा है इसके बाद आप्शन पूछा है राजीव ने साथ बजे पार की है और साड़े चार बजी उसे लेने आ है कितना रुपिया भूतान करना पड़ेगा तो इसका आंसर चौथा वाला है 150 रुपिया तो इसका संख्या आएगी हमारी पहली 7.07 इसके बाद दोस्तों हमारा कोर्शन नमबर 43 है इसमें लिखा है एक पाच अंकों की संख्या में दाही के स्थान पर अंक आठ हिकाई के स्थान पर कांक दाही के स्थान से इसको आप पुरा पढ़ दिए पिलाल इसका जो आंसर आने बाला ह है दूसरा वाला इसका अंसर होगा ठीक है दोस्तों इसके बाद हम तो चलते हैं कोसर नमबर 44 की और कोसर नमबर 24 जो है हमारा वह इसमें लिखा है तीन ब्रांड एवी सीडी पेंट क्रमसा जो है दस बारा और 24 के पैक्टों में उपलब्द हैं यदि एक दुकानदार को त 4 सेंटिमिटर है इसे काठ कर चार बरगों में विब्हाजित किया गया है पर तो दूस को पांच रोपे 10 रोपे की यह उसके पास さकों की कुल संख्या 25 है और उनका जो धन है उसके पास 160 रुपेय है तो पांच और दसके सिक्कों के संख्या बताई दोस्तों इसका जो अंसर है वह 18 और सत्रा है अठारा और सत्रा तो दोस्तों यह हमारा सही हो गया इसके बाद दोस्तों हम चलते हैं कौन सा कथन सही नहीं है तो दोस्तों इसमें आप जो अप्षन है है जो लखा है सभी अभाड जी संख्याएं बिसम संख्याएं होती है तो दोस्तों इसमें तीस्पे वाला ऑप्षन है यह वाला सही है फिर लिखा है दोस्तों हमारा कुस्चन नमबर 48 बैसंख्या जो 1 से 10 एक से 10 तक यानि 1 2 3 4 5 7 8 9 10 यानि एक और दस भी सम्मिलित है तक संख्याओं से विभाजी होगी तो वह कौन सी होने वारे दोस्ता हमारी 2520 यह कैसी संख्या है दूसरा वला आपसन सही है जो हमारी सभी से विभाज हो जाएगी तो दोस्ता हमारा जो हमा जो हमती के बता रहें इसका मान कियांत कीजिए इसका मान आने वाला है चौथा वाला यानि बारहा तो दोस्तों हमारा पूटी नैन का जो आंसर है वह फोर्थ है यानि इसका आनसर है दोस्तों इसके बाद हम लोग चलते है को से नंबर 15 इसमें लिखा एक बाग के करेंगे तो इसके आंसर आएगा आपका चौथा वाला यानि दस इसका उप्शन सही है तो दोस्तों इसके बाद जो हमारा ये 50 कुर्शन हो गया है अब हम चलते हैं कुर्शन नंबर 51 की ओर दोस्तों इसमें लिखा है एक रेल गाड़ी दिल्ली से 19 अगस्त 2019 को 16 बचकर 30 मिनट 16 30 पर पस्तान करती है गनता पर 31 अगस्त को आठ 45 पर पहुंसती है इसे कुल समय कितना लगा है तो इसको आप निकालेंगे तो इसको चालिस घंटे पदर में टाने वाला है आंसर नंबर आप्शन नंबर दूसरा आपका सही है इसके दोस्तों लिखा लिघंडीयशिय किसमें लवायों को घर्ते क्रम में विवस्त किया गया तो जो सब्सक्राइब को घर्ते वाला गतना प्रफाट का यह हमारा सही अब चलते हैं कुछन नंबर जो हमारा है इसमें जो लिखा है 3-3 का बिचार छमता को प्रोष्टाहंदेना पुरुषाहम देना अनुपात वीवेशन को प्रोष्टाहंदेना विशय को सरल रोजी कर बनाना और इसे संख्याओं को की नीरस्ता को समाप करना तो दोस्तों इसमें जो option हमारा है वो बारा A और C वाला सही है यह वाला A और C वाला सही है यानि जो option हमारा तीसरा वाला सही है फिर दोस्तों लिखा है question number 54 है 160 cm लंबी तार को एक आयता कायत के रूप में दिया गया है तो दोस्तों आया प्रेट की चोड़ा तो इसकी लंबाई निकाले तो दोस्तों इसकी आम लंबाई निकालेंगे गर दोस्तों इसकी लंबाई जो आएगी वो आपको 60 cm आएगी यानि option number 14 सही है इसके बाद दोस्तों हम लोग चलेंगे कोस्टन नंबर 55 के और कोस्टन नंबर 55 एक चारिक के चात्रों को 44 लिखने के लिए कहा गया है तो कुछ ने 404 लिखा अध्यापा के इस रूप को किस दरे संबोधित करेंगे तो लिखा उन्हें मूर्त तो इसका अप्शन है उन्हें मैं नियम को समझाएंगी तो इसमें मूर्त रूप से जब अध्यापा इसको समझाएगा तो बच्चे अच्छी से सीख सेंगे तो कोस्टन नंबर 45 में आप्शन नंबर 45 हमारा सही है तो दोस्तों इसके बाद चलते हैं हम लोग सिक्टन नंबर 56 की ओर दोस्तों मेरा पढ़ा जाता है चोपर पढ़ा जाता है और समीमिती पढ़ा जाता है लेकिन दोस्तों बहां पर कहीं भी हम लोग तो दोस्तों बहां पर कहीं भी हम लोग अनुपात नहीं पढ़ते दोस्तों यह सूत्र फिर इसके यानि हमारा दो दोस्तों इसमें जो हम लोग पढ़ते ह है चौपर पढ़ते हैं टाइलिंग जो है वो पढ़ते हैं समीमिती पढ़ते हैं लेकिन हम लोग कहीं भी अनुपात नहीं पढ़ते यानि 56 में जो आप्शन है दूसरा वाला वो सही होने वाला है दोस्तों हम लोग 57 की ओर चलते हैं सूतर का प्रयोग कि ये बिना अध्याप पारचे का तो इनक Audio क ऊप्रीयोग करेब जिसके होगा ये वो बच्छों को जो छे रफल के बारे में अब च्यों समझा पाए बता पाए दो इस रिखम यह हमारा जो आभ यहुद्धा वाला आप्शन होगा ये जो सही बार बच्छों हिचाम का다 नुमाइर्ट यारini kay तो दूस्तों इसमें जो option होने वाला है वो option है ये वाला को अवसर देना की बेंस अंकल्पना की सरच्ष्णा करें अबसर देना देखो और 59 हैं तो इसके बाद को से नम्मर एकश्टे मेरा कारण करण को बेक्ति की स्वाविक छमता होगा यानि बेक्ति की स्वाविक छमता जितनी होगी उत्रहीं बच्चा उपलबी हासिल कर पाएगा फिर दोस्तों इसमें जो हमारा option है यह लिखाए यह समझाने के लिए यह एक कुटा चार और एक कुटा तीन से छोटा है निमनित में बच्चों को किस तरह से बच्चों को समझाएंगे यह कौंसी योजना सबसे ज्यादा उप्यूगता है तो दोस्तों में इसमें आप्शन हमारा है है 61 मा तो कि 61 हम पढ़ते हैं बच्चों को पढ़ावण आध्यान सीखने में प्रभाशाली तरीके से जोड़ा जा सकता है तो इसमें जो हमारे option दिया है यह वाला बरतान्त प्रभाशाली ब्याक्या फिर लिखाया प्रभाशाली नाहीं है निवसमें पहले से ग्रूपिंग करना है इसमें लिखा बरतांति फिलिखा है ब्रतान्त आयगा और भी हगहा मेरे जो हमारा सही होने हboo है और इसके बाद हैं सिक्षक के दोरा अबधारणाओ की प्रफार्स वाली ब्याकिया तो दूस्ते हमारे आप्शन जो है यह वाला हमारे जो तीनों सही है इसका मतलब हमारा आ ए माफ करना ये तीसरा वाला आप्शन ए सी दोसी होगा हुम दोस्तों तो हमारा जो उप्शन इसमें देखुते हं कि अप अच्छ के दो नोई.. बच्छें नोग का अब लोग कंत्युप ने के लिए प्रेरिऩ करने का उत्युकियां निए हैम् जो हमारा जो अप्शन होने वाला है नमबर एक ए लिखा है बच्चों में सुझान लिपता का विकास करना बी बच्चों में अबलोकन और असना कौसलों का विकास करना सी बच्चों में सॉंदर एगत संवेदना का विकास करना और इसके बाद फिर दिया हुआ है तो दोस्तों इसमें अगर देखें कि तो इसमें हमारा a b c c 3 तीनों सही है तो इसमें जो option होने वाला है बोह हमारा कौन सा बाला दूसरा वाला सही हुगा जिसमें a b और c 3 दीए होंगे दोस्तों इसके बाद हम तो चलते हैं question no 63 की और doast पर दूसरा हमारा सही होने बाला है फिर हमारा 64 परियावन अध्यान में सिल्पकला और शेतिकला को समुह में करने से पर बल दिया जाता है तो क्यों की तो इसमें फिर आफ चार ने पॉइंट दिये हैं और चार में से कौन से सही हैं वो हम लों को चुनने हैं तो यह इन्हें पड़ दी जेगा इसमें जो आफ तन आंसर जो आपका है वो है केवल बी और सी यानि आंसर नंबर हमारा पहला वाला जो है वो सही होगा फिर इसके बाद दो चलते हैं कांस को सिक्स्टी फाइब यो निमिखित में से क्या परियावन अध्यान को सीखने का सबसे प्रभाव ओ मिखिती है यह इसमाचार पत्र है पहला वाला से और सी औरुट हम चलती है अपने 66 की और दोस्तों कुष्टन 66 एक अप्चा पांच की सिख्षक एक क्रिया कलाब का संचालन करती है सिख्षक का है सिख्षक दिया जिसमें बैक अप्चा के बच्चों से फर्च पर गिरी चीनी के कुछ दाने डालने को कहती है और उनको चीटियों के आने का इंतिजार करने को कहती है तो बच्चों को क्या करने के लिए क्रिया कलाब से आर्थपोन सीखने को मिल सकता है तो यह दिस एक शक पर लिखा है बच्चों तो इसमें दोस्तों जो अप्शन है वो बच्चों को क्रिया कलाब का अबलोकन अनुभव साजा और उस पर चर्चा करने को प्रेरित करती है तो दोस्तों जो अप्शन है हमारा तो दोस्तों हमारा पहला वाला ये सही होगा दोस्तों इसके बाद चलते हैं हम लोग कोस्चन नंबर 67 क्यों निम्रिकित में से कौन सा पर्यावण अध्यान में सीखने का रसनात्मक आकलन का साधन नहीं है तो दोस्तों इसमें जो अप्शन है हमारा दूसरा वाला बार्शी कुब्लवती की रिपोर्ट ये वाला हमारा ठ चाहिए तो दोस्तों इसमें आंसर हौर तीसरा वाला बच्यों चाहिंपिंधा कया क्या बच्से करती सो कि आपने गर्दन आगे पीछे करती है दोस्तों बहुत से साथी हमारे उल्लू लगा के आए हैं तो दोस्तों वो उल्लू नहीं है यहां पर हमारा अंसर रहने बाला है मैना की जटके से जो गर्दन पीछे करती है बो है हमारा कौन सा मैना इसके बाद जो चलते हैं हम लोग नीचे दीगे शूची पर विचार कीजि पर चलते हैं इसके बाद दोस्तों चलते हैं Unamp मिलाएंगे तो दोस्तों जो आंसर हमारा निकल के आएगा दो चावथा आंसर हमारा निकलके आएगा इसमें लिखा है A का पांचमा B का पहला C का दूसरा और D का तीसरा तो इसमें option हमारा चौथा वाला सही होगा दोस्तों हम लोग अपने set C की बात कर रहे हैं यह हम आपको बता रहे हैं कि हम जो set C से आपको आंसर दे रहे हैं जो आपके में यह आगे पिशे हैं सर हो सकते हैं लिगया जो खरो बैस मंद्र पर भी थे पर यह चलते हैं हम लोग चलते हैं को इसक Waham लोग चलते हैं को कथ्यों के बिचार कियंगा हाथियों थर यूम इसमें लिखाया हाथी बहुत अराम करते हैं यि 200 किल्स Climate घाते हैं का weiß मुझे लग रहा है कि हम तीनों option उसमें पढ़े थे किताब में ठीक है अपने you dos में पढ़े थकाइब निसके बाद paste लिखत है सबसे बुजुर्फात नहीं ती पढ़ वोगत खें आइसा तो नहीं होता है नेता होती या कौन सा समूuw जडों का है? आप इसको बता दें हमाप यह जो अलू है हमारा यह जड х not IN your यह ठना होता है ठीक है? तो कौन सा समूւ जडों का है तो स्में हमारा गाजर, चुकंदर और मूली जो है यह दूसरा वाला. आपसन यह हमारा पहुँचे और कितने दूरी तैकी और पूँचा है कि इसकी औसर चाल क्या होगी तो दोस्तों इसको आप समय निकाल के जब आप 2120 को भाग करेंगे तो दोस्तों इसमें आपका प्रती आवर आएगा इसका मलब इसका option जो है वो सही है 53 किलो मिटर प्रती आवर इसका मलब पहला वाला option आपका सही है 第一個 1776 में दोस्तों आप चलते हैं हम लोग question number 77 कु ऊओर दोस्तों इसमें लिखा निमनखित में से कौन निमनखित में से कौन अंतर राश्टी ख्याती प्राप्त वेत लिपले Yes यह हमारा सही हो गया दोस्तों इसके के बाद हम लोग चलते है 78 की ओई इसमें लिखा है कौन सा बुखार जो है कपकपी और से आता है और सिंको ना ब्रक्षी चाल इसके उपुचार के लिए दि जाती है दोस्तहूं हमने मलेरिया को पढ़ा थाक्त रिखत घृ इसके बाद 79 चओंथा वाला प्षिंट है है यह 78 में ठीक है 78 में चोथा वला आपसना है मलेरिया ठीक इसके बाद इसको 79 नेफंटीस नेफंटीस एक ऐसा पौधा है चो सिकार करता है नीचे दिये गए कथनों पर विचार कीजिए यह अस्टेलिया में पाया जाता है यह अस्टेलिया इंडोनेशिया और भारते में मे हमन रॉड़ा जाता है क्या लेका यह फसाता नहीं है तो हम खुद फस जाते हैं यह चोटी कीड़े में कोडों के ख्रिचने के लिए मुहां कावाज आवास दोने ही निकाल सभ्सक्रिया और बी वाला हमारा तो हम दूंसीं हमारा सभी होगा बहे भारत के नीचे दिये गए किस राजी में अरे दोस्तों वो सूरत में गुजरात ठीक है तो हमारे जी गुजरात जो है यह हमारा सही अब दोस्तों चलते हैं कोस्चन नंबर 80 बन की और दोस्तों यहां लिखा है जो हमारे के लिखा है तमिलाडू के निकट बढ़ती राज्य है वो आपको पता होगा अंद्रप्रदेश के रहा लो करना ठाक अप्शन नंबर 2 हमारा जो सही होने वाला है इसके बाद दोस्तों दोस्तों चलते हैं हम लोग अंसी एप एंसी दोजार पांच के उसा निम्रीखति में से क्या प्राथ्मिक इस तरपर परियावण अध्यानी सिक्षन का उद्यश नहीं है तो इसको अप्शन हमारा जोगा परियावणी समझ के द्वारा बच्चों में सटी संख्यात्मक और में सपर है्शन कंते हैं किसी डाक्टर का एक्स परेस्थित है और इ reproanie उसको चलाया है 600 खूल दूर जाता है फिर 400 इंधानी दूरियां मता हैं तो दोस्तों बता रहा हैं की वह जो चलेगा तो ऑसको सी दिसामे इस सित हैं तो दोस्तों यहां पर जो उत्तर आने वाला है वो आपका है उत्तर से पस्चिम यानि चौथा वाला आप्शन इसमें सही है इसके बाद दोस्तों लिखा है चेरावनाच कहा की लोग करते हैं तो मिजोरम के करते हैं ठीक चेरावनाच कहा की लोग करते हैं मिजोरम के लिए परयाबण समय द्याजाता है यह कर तो दोस्ते है इसमें फिर eighties इसमें लिखा हुआ है परयाबण अध्यन क्षाओं तीसरे серे पांचमें के लिए एक भिसाओाँ संक्लित करता है तो दोस्तों इसमें जो चधाओन परयाबण सिक्षा सामाजी का ध्यान और विज्ञान के अभधाणाओं और मुद्धों को तो दोस्ते में option number 4 जो हमारा है वो हमारा सही है तो दोस्ते इसके बाद हम लोग question number 87 की ओर चलते हैं 87 में जो कहा है निम्निकित में से क्या परियावण ध्यान के संदर में सही है तो दोस्ते इसका जो option है इसमें जो option है एक और दो में हमने दोस्तों आपको पढ़ाया होगा इसको जो पैड़ागोजी पढ़ायी तो इसमें लिखा था कि छोटी क्लास में परियावण चेप्टर नहीं है लेकिन उन्होंने एक भासा और गडित के माध्यम से ही परियावण पढ़ाया तो इसमें option अब करनों चल्ते हैं कौन ऑठकरण के सुजहावित प्रकऱ्रण का उप्रक्रण है है तो दोसों इसमें जो को अप्शन होना चाहिए क्या लिखा है इसमें उल ने प्रकारण सुझा है तो उप प्रकण है मारा कौनसा इसमें आंसर आना चाहिए जान बर यह तो इनुने प्रकारण दे रखे हैं जैसे मा लेगा निणिये परिवार चौथा वाला जो option है परियावण अध्यन की अबधाणाओं से सम्मनित महत्पुन सुचनाओं को बच्चों को देने के लिए प्रेरित करना तो इसका जो option जो जो चौथा वाला है ये वाला हमारा सही है दोस्तों अब हमने EBS चेक कर लिया है दोस्तों अब हम लोग चलते हैं सी थे हिंदी फर्स्ट लेंगेज की ओर ठीक है और दोस्तों हिंदी फर्स्ट लेंगेज की बाद हम लोग अंग्रेजी फर्स्ट लेंगज चेक करेंगे और इसकी बाद हम लोग जो संस्कृत है वो हम लोग सेकिन लेंगज चेक करेंगे कि मैंने देखा है सामानिता जो चा लिया है तो उसका जो हम आंसर किये वो कल देंगे लेकिन आज मैंने जो दिया है जो दिया है हिंदी को first language और अंग्रेजी second language और स्वंस के second लिए अगर देखा तो यहाँ पार ना तरकिक में भी हमारा इक परते लिए अगर देखा यही वाला अलग है तो पर प्रत्य ओप्शन हमारा दूसरा है तो दोस्तों हमारा चौथा वाला आप्सन सही होगा फिर लिखा है कोस्टन नमबर 94 में लिखा है अनुचेद के आधार पर कहा जा सकता है कि अधनी सिक्षा का नतीजा तो क्या है दुखत है आप उसको ध्यान से पढ़ेंगे तो इसमें लिखा जो बरतमान सिक्षा जो है उस इसमें वही है कि विख्यान विख्या को सबस्याधिक महत दिया गया है तो दोस्तों यहां पर क्या होगा हमारा पहला फिर इसके बाद हम लोग चलते हैं कोस्टन नमबर 96 को अनुचेद के आधार पर हम किस पर सरवाधिक ध्यान देने की जरूरत है तो इसमें लिखा है वो कौन सा है तीसरा वाला सही है यानि गडित भुगोल और इतियास कैसे विसे हैं यह तर्क प्रधान है ज्यान विख्यान को बहुत अधिक महत देने के कारण क्या होता है समाज में विभाचन हो रहा है ठीक है तो इसका अप्शन चौथा वाला 98 का सही होगा इसके बाद दोस तर्किता की पृता और भाव के अभाव में पतन का रास्ता अपना रही है तो यह क्या है अप्शन को दीसरा इसका सही यूगा पे इसके दोस्तों हम झलते हैं यह लिखा है निकित काब्यान को पढ़कर पूचे गए पिसनों के उतर देजिये साकार दिब गौर बिराट पौरुस के पुझी भूत जाल मेरे मेरी जननी के हिमकरीट मेरे भारत के दिब भारत दोस्तों यह जो दिया है इसको पूरा पढ़ लिजेगा इसके बाद हम लोग पहले सबसे पहले इसको करेंगे हम लोग आंसर देते हैं क्योंकि हमारा बेना पढ़ी भी किया जा सकता है तो दोस्तों इसके बाद हमारा जो ऑप्शन है यह 101 ऑप्शन हमारा 101 तो इसमें कौन सा हो जाएगा निस्सिम नहीं लिखा है यानि विशर कसंदिया जाएगा हमारा पहला वाला ऑप्शन फिर लिखा है हिमाले को यतीवर हिमाले को किसान से पढ़ेंगे तव our कुंब कहा गया क्यों है रहा ही जो है रखिसरा संही होगा फिर लिखा हιं क야지 क्या है थे अल्छा सानिक कहले वर्य पी इस में मुकुट लेकिन आपके पढ़ेंगे तो हम्कुर्थ आपको यहां पर थोड़ा सा कन्फूजन भी है दो के बीच में बहुवरिय होगा या कर्मधारे होगा तो दोस्तों यहां पर मैं जहां पर जाओंगा तो मैं बहुवरिय की योड जाओंगा यहां पर बहुवरिय का में बहुवरिय होगा तो क्या होगा यहां पर दोस्तों और मैं कहा रहा हूं कि यह ओफिशियल नहीं है यह हमारी मनलब अपनी है बनाई हिवी बुद्धी विएक से है इसमें आपको एक-दो कुश्चन का फरक देखने को मिल सकता है जदा नहीं मिलेगा, ठीक है फिलाल यह बहुत ज़ादे सटीक है है बहुत ज्याले सई है ठीक ए दूस्तां इसंट में कि में कहा गया है कि हमाले सुक्टि की 하는데 तो लिखा है आज पुन्रवski फूर्व के पुणि फॉत जर तो इसमें जो हमारा यह पहला वाला जो option है ये पहला वाला जो option है तो दोस्तों इसमें ये कहा गया है कि हिमाले की शक्ति जौलाओं का धेर है ठीक है तो पहला वाला option यहाँ पड़ा सही होगा दोस्तों अब हम चलते हैं question number अपने 106 की और 106 में अब हम लोग आ जाते हैं अपने पैडागोजी की और तो इसमें पैडागोजी में लिखा हुआ है कि भासा अर्जन चम्ता जिसके साथ संबोधित है संबंदित है तो आपको पता है नूम चमस्की पढ़ा था LED पाई जाती है मनुसके मस्तिस्क में language acquisition device भासा अर्जन चम्ता जिसके तो यही बाला नूम चमस्की है फिर लिखा है प्रात्मी के स्थर पर भासा सीकने में भासा संबंदी संकॉंसा संसारदन सरबादिक महतपूर है तो यह बाल साही तो हमारा चौथा वाला अपसं सही हो जाएगा पिर इसके बार लिखा है बच् स्था हमारी पहचान है और कि खे लिका है और फिर इसमें व क्या लिका है अभिन अंग है सब्षा और्शंप्रिता और यह 살्भिनंग है तीसरा वीन रौसन सही होगा दोस्तों और जो हमारा Michelle को उसन गये हैज़ Всем हमारा क्षिंद प्रात्मीक इसितर की पध्छी पूष्टक पाइस में कार्टून भासान विद्गयापन एक बच्चों के भासा छंताience में कैसे हैं सहायोक सिद्ध होते हैं तो दोसता थीसरा वाला उप्चन इसका है यहां पर जो हमारा आएगा आंसर नमबर हमारा दूसरा वाला यह सही होगा तो इसके बात हमारा कुस्टर नमबर जो 112 है विध्यालय में भासा शिक्षण के लिए ये कोई कारिक्रम शुरू करते समय सबसे महत्पूर है बच्चे सहज मौकिक अभिवक्ति को पहचानना तो हमारा इसमें जो कौन सो होगा पहला वाला जो आप्शन जो है दोस्तों ये 112 का सही होगा दोस्तों अब हम चलते हैं 113 की और 113 में लिखा है कई बार बच्चे जब जाते हैं तो दो या तीन भासाओं को बोलने की छमता से लेस होते हैं तो बोलने के लिखा है भासाओं को समझने और बोलने की छमता से लेस होते हैं यहां पर आप्शन हमारा दूसरा माला सही योगा 113 का दूसरा है दोस्तों हम चलते हैं कोस्चन नंबर 114 की और दोस्तों है क्या लिखा है सीखना है तो इस दोस्तों यहां पर जो हमारा आप्शन है वो हमारा होगा तीसरा वाला यह तीसरा वाला आप्शन होगा दोस्तों अब इसके बाद हम चलते हैं 115 प्रात्मी के स्थार पर बच्चों की भासा का आकलन करने का उद्देश है तो दोस्तों यहां याँज़ें लिऱ बीच्ट वर्वाब्रहाप्ल लिखा है कौनसा सबसे कम प्रभावी तरीका है तो दोस्तों सुरुतलेहोगा यानी क्या होता है बच्ठे सुन करके लेगते रहते हैं उनके खुद के विवक्ति नहीं होती हैं यहांपर सबसे कम प्रभावब्रहाप्स कोश्चन 116 का सही होगा तो दोस्तों 118 माफ़कुना दोस्तों कोश्चन 116 के बाद हम चलते हैं कोश्चन 117 में क्या लिखा है आकलन की प्रिक्रिया में केबल बच्चे की छमताओं का आकलन नहीं होता बलकि सिक्षक की सिक्षन प्रिक्रिया का भी आकलन होता ही है विचार कै तो दोस्तों इसमें option जो हमारा होगा तो तीसरा वाला सही होगा आप दोस्तों चलते हैं question number 118 कि रीमा ने तीसरी कक्छा में पढ़ने वाली रितिका की भासा चमता भासा निस्वादन समझी क्रमिक प्रगति का ब्यावरा आपकों को दिया तो मैंने आप से कहता है यह portfolio दिया की अंतरगत आता है यानि दूसरा वाला option इसमें सही होगा 119 में दूसरा वाला option सही होगा दोस्तों चलते है question number 120 कि और प्रात्मी के इस तर पर पढ़ना सीखने में सबसे कम महतपूर है दोस्तों यह लिखा है का सबसे कम महतपूर क्या है तो लिखा है पढ़ने का उद्द इसके प्रात्मी कक्षा में बच्चों को हमें भासा सीखना सिखाना है अव्यक्ति सिखाना होता है उद्देश नहीं बताते हैं तो इसमें 120 में option number हमारा दूसरा है यह बाला कैसा है यह सबसे कम महतपूर है यह सही है दोस्तों अब मैं आपको जो answer की दे रहा हूं बो है English यहनि जिन्होंने second language English ली है, दोस्तों अब मैं आपको बता दो, अगर आपके पास संस्किर्थ है, तो इसको थोड़ा सा skip करते जाएए, और आगे बढ़के आपको संस्किर्थ का paper मिल जाने वाला है, आंसर मिल जाने वाला है, थोड़ा सा ही है, बस 10-5 मिनिट आगे कर लोग बहुत टाइम लग जाएगा, लेकर इसको बता दे रहा हूं, which bird is the most similar, तो यह वाला 121 वाला है, मैं पूरा नहीं पढ़ रहा हूं, और मैं सीधी option बता रहा हूं, का यह चौथा वाला सही है, इसके बार 122 वाला जो question है, which bird is the most opposite, इसमें opposite word ढूणना है आपको, शन का, तो दोस्तों, यह जो हमारा है, prefer इसका तीसरा वाला option सही है, फिर इसके बाद, दोस्तों, इसमें क्या लिखा है, 130 वाले में, which part of the following sentence contains an error, यह हम पर कुछ चार आप्शन दिये हैं, ABCD जो हमारा sentence से इसको तोड़ के दिया गया है, इसमें बता रहे हैं, कौन से पार्ट में का उनसा error है, तो इसमें हमारा D वाला part है, two sections इसमें error है, तो इसमें तीसरा वाला हमारा, जो option होगा, यह वाला, सही होगा, दोस्तों, 120 तक हमने कर लिया है, 130 में D वाला हमारा, तीसरा वाला, जिसमें D option है, तीसरा option है, जिसमें D है, वो हमारा सही होगा, दोस्तों अब हम चलते हैं 124 की और 124 वाला जो है इसमें लिखा है which of the following sentence is not true तो कौन सा सत्य नहीं है तो हमारा पहला वाला सत्य नहीं है freedom is not one of the most important factors in life ठीक है इसके बाद हम लो 125 में चलते हैं क्या लिखा है methods to do authorities not used to तो आपको यह वाला जो option है इसमें जो हमारा है क्या लिखा है prescription यह वाला जो हमारा वाला सही होगा तो इसके बाद हमारा कौन सा है एक्सोचप़िस ठीक यह लिखा है reaction अंगे स्टेबडीश्ट गिलिजिन फिक victis people नाट तू यह वाला जो हमारा होगा option इसमें जो हमारा होगा चौथा वाला तो स्टार्ट निव रिलीजन तो हमारा चौथा वाला option इसका सही होगा इसके बाद हम लोग चलते हैं 127 की ओर इसके बाद दोस्तों हम लोग इसको पढ़ लेंगे इसमें क्या है ए इस फाल्स बीस त्रीव इस माफ करना यह तीसरा वाला हमारा जो ऑप्षन है इस फाल्स बीस ट्रीव इसको पढ़ेंगे तब आपको यह सही आंसर इसका मिल जाएगा फिलाल यह तीसरा वाला option 128 इसका सही है अब हम चलते हैं 129 क्योर दोस्तों 139 वाला जो question है इसमें लिखा है which is के लिख माफ करना 139 वाला है which one of the following words more similar meaning of the word के लिखा है बॉंटी का जो हमारा है similar meaning कौन सा जो वर्ड है जो similar meaning दे रहा है यह लिखा है जेनरोस जेनरोसिटी तो यह वाला हमारा तीसरा वाला option है इसका सही होगा इसके बाल में 130 में चलते हैं हम लोग which word is the opposite in meaning towards the benevolent benevolent दोस्तों इक लिखा है which word is the opposite in the meaning words benevolent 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 तो इसका जो answer आएगा दोस्तों लिखर है malevolent जो answer होगा यह वाला हमारा तीसरा वाला सही होने वाला है तो इसके बाद 131 हम लोग पढ़ते हैं ये रोला औजक्तीश होगा एकसर होगा तेसका अब हम लोग चलते हैं कोर्शन नंबर एकसर इड़ो वाला सभ्सकित है यह हमारा touched नहीं हो रहा है दोस्तों हमेरा को श f एक्ति आप पैसे वह जो फालोव इस ना ट्रीम तो दोस्तों हमारा है इसमें 132 वाले में सही होगा प्रहों हमारा सेकन्ड वाला है कि यह हमारा इसमें जो आप्शन है यह हमारा एक 133 में दूसरा वाला दा हमालिया फ्रम दा बेकवूंज आप टूरीज्म इंडस्ट्री ठीक है तो दूसरा वाला हमारा सही होगा इसके बाद दोस्तों हम 34 वाली पे चलते हैं और कोस्चन नमबर 134 है इसमें हमारा जो सही इसमें कौन सा गलत है तो आप सबसे पहले इसमें दिखेंगे चौथा वाला क्लाइमेट चेंज है ता लीटिल इफेक्ट ऑन दा हिमालिया स्थील है तो यह जो मारा चौथा वाला आप्शन है गलत है इसके बाद हम दिखें 135 विच इज के लिखा है वट इस नाट सो इसमें युज में दिखेंगे इसका चौथा वाला आप्शन है जो हमारा सही होगा ठीक है इसके बाद दोस्तों हम लोग चलते हैं कुर्शन नंबर 136 की हो दोस्तों कुर्शन नंबर 136 जो है कलिखें अ ऐसे मुस्ट वी यूजट अजर आप ऑन इंडिया आप इसमें आप फिर हमने 137 वाला कोशन है एंड इंग्लिश टेक्स्ट बूप्स फर दा क्लास फस्ट इस्टार्स बिद्धा प्लेक्टियर्स पूम्स और स्टोरी इंट्स बिद्धा अलफबेट्स इन इंट्स ठीक इसको पढ़ देगा पूरा तो इसमें लिखा हुआ है कौन सा वाला सही ह सबस्टों इसमें हमारे दो सही लग रहे है एक तो एलेक्टिक एप्रोच एलेक्ट्रीक नहीं अलेक्टिक एप्रोच एह और पहला यह यह दोनों थोड़े से सही है इसको आप राउंड कलीजी काrices को यहां पर यह दोनों सही सही से लग रहे है अब अफिशल अंसर की से बताएगी कौन सा सही है ठीक है अब दोस्तों इसके बाद चलते हैं हम लोग यानि ए ए मफड़ना 137 वाले में पहला और तीसरा इन दों में कन्शूजन है इन दों में से कोई सही हो सकता है फिलाल तो यह दोनों निकल के आ रहे हैं आपर आंसर तीक है दोस्तों आब हम चलते हैं 138 में जो आंसर दिया हुआ है दे रखा है आपको 138 में तो यह हमारा है कौन सा भी चैकिंग इस भी चैकिंग दा नोट बुक्स तेचर अब्जर दर दर चाइल्ड है तो इसको आप देख लीजेगा इसमें जो कौस्टन है यह हमारा आंसर जो है इसका पहला वाला हमारा तो इसमें जो पहला वाला सही होगा लर्णिंग डिशैबलिटिस ठीक है ठीक कॉस्टन होगा इसमें जो हमारा सही होगा दोस्तों वह हमारा आप्शन है पहला वाला शी वंटे टू एसस देर कंप्रिहेंशन अफ ता स्टोरी इसके बाद दोस्तों 140 वाला कोस्टन है लिखा एक्टिप बैकबलरी कंसिस्ट अफ तव वर्ड श भिशार तो इसमें हमारा कौन सा होगा यूज फ्रिकेंटली या पहला वाला आप्शन सही होगा 140 में और इसके बाद हमें चलते हैं दोस्तों 141 में दग मेजर इम आप टीचिंग पोईट्री तो पोईट्री को जो हमारा है जो टीचिंग कराई आती है तो इसका सबसे महत्रपूर जो देश्य क्या ह है सबसाइख इसका जो आंसर होने वाला है ए क्या अप्रिसियेसन थिक हैं प्र African जो हमारा है प्रिसिएशन थे क्रहरा चोथा वाला आप्शन है यृवाला हमारा सभी होगा ठीक किसके बाद दोस्तों हम चलते हैं 142 में क्या लिए एक मूर्फ के भी इस व्याट होगा ठीक तो यह वाला हमारा जो option है इसमें कॉंसा सही होगा चौथा वाला आप्शन सही होगा क्यालेश्ट इसमें हमारा चौथा वाला आप्शन सही हो जाएगा 142 में दोस्तों चलते हैं question number 143 की ओर तो यह आप पढ़ देना इसको यह कौन से option हमारा है 143 वाले में जो सही होगा दोस्तों वह हमारा होगा तो बेसिक से क्या अर्थ है बेसिक का मनलब यह देखा जाए कि इसको विस्तारित रूप में लिखिए तो इसका आंसर जो आने वाला है हमारा दूसरा वाला यह आएगा इसके बाद दोस्तों हम चलते है question number 145 में our teacher want to create the language rich environment in her class C suit ठीक इसके बाद जो option हमारा है जो पहला वाला provide the an opportunity आरे बच्चों को अपशर देना ठीक है वही वाला है provide the an opportunity with the language is seen noticed and used by the children ठीक है तो यह दोस्तों हमारा इसे 155 में पहला वाला option सही होगा इसके बाद दोस्तों चलते है question number 186 के लिखा literature for the children is considered as an reading तो यह वाला हमारा अप्शन है तो दोस्तों इसमें का लिखा है tracers जो हमारा option है ठीक है यह वाला हमारा सही होने वाला है चौथा वाला option इसके बाद दोस्तों question number 148 which one of the following statement is not correct इसमें कौन सा statement जो correct नहीं है तो वह हमारा दोस्तों लास्ट वाला चौथा वाला का लिखा है तो इसके बाद दोस्तों क्या करता है इसमें आंसर क्या आएगा हमारा to facilitate the conversation तो हमारा पहला वाला option आने वाला है use the reality in the language of class meaning brings तो इसमें option जो हमारा है real objective as a teaching ads तो हमारा 150 का option चौथा वाला हमारा सही होने वाला है दोस्तों English हमने second language के रूपे जो हमने अभी option आपको आंसर दे दिये हैं इसके बाद अब हम चलते हैं संस्कित क्यों और दोस्तों इसमें क्या करेंगे हम लोग इसमें इसको तीबर गती से तो पढ़ी रहे हैं औ और इसका अर्थ हम नहीं बताएंगे और ऐसे ही हम आपको आंसर दे देंगे क्योंकि यह पढ़ना समभब नहीं है बड़ा है ठीक है तो दोस्तों इसको हम बता रहे हैं 121 के लिए संस्कित में 121 का जो आंसर है वो हमारा तीसरा वाला है 122 का जो आंसर है वो हमारा चौथा वाला है मद्यम पुरूस इसके बाद दोस्तों 123 का जो आप्शन है क्यों तक्तवा है यह तीसरा वाला अप्शन आएगा यह तीसरा वाला मैं नहीं बोल पाया था तीसरा वाला अप्शन आएगा और इसके बाद दोस्तों यह जो हमारा है 124 है 124 वाले में जो आप्शन ठीक है 126 का जो उत्तर रहने बाला है आपका 126 का तो यह है कि लिका है भंगतुम यह हमारा पहला वाला उत्तर रहेगा ठीक है 126 का पहला वाला और 127 में दत्वा 127 में हमारा पहला वाला दत्वा अंसर इसका होगा अब इसके दोस्तों हम चलते हैं 128 की ओर दोस्तों 128 में हमारी विवक्ति जो होगी पुत्रेभ्य में यह हमारी चतुर्थी वक्ति होगी दोस्तों 139 में जो हमारी फिर वही वाला आगया हमारा दर्देभ्या लगा हुआ है कौन सी वक्ति होगी यह हमारी चतुर्थी वक्ति होगी दोस्तों इसके बाद लिखा है साय काले, साय काले का बिलोम सब्द हमारे का प्रभाते, साय काले यानि साम साम का हमारा जो बिलोम सब्द होता है, सुवा यानि प्रभात, फिर इसमें दोस्तों हमारा जो 131 के बाद हमारा, अब हम लोग चल नहीं है, कुर्शन नमबर 131 की ओर तो 131 में ये लिखा है चानका से कंबला केंद तर निरुपेन इसका उत्तर है चोथा वाला अंसर है दोस्तों इसके बाद लिखा है प्रवेश में कुर्वन इती पदस्य पदस्य करतेक इमपदम दो 610 में प्रयुकता है तो इसके आंसर जो आएगा आपका प्रवेशन कight पत्ते हैं इसके बाद दुस्तों देखें Rebel 133 हो गया 133 का hotel पहला था एप्सकंपर्ते और 334 वाले में इसमें लिखा समीड, पार्समीश पार्श मिश कूआ है समी 153 का 누ون गी दुस्तों हमारा एक 133 के वाला एक 135 के पते चाड़ के एकसर अचआप्षिन देखें गे तो इसमें लिखा है अधिनिस दूकर है भासा लिख रहने मो τι मुल भूतम पार्थिक यमबर्थते तो इसके में अप्षन है हमारा यह तीसरा वाला प्रभाश उदिताचा इसके तीसरा वाला हमारा जादा सहीर है दोस्तों सेंटिस वाला ज जो होगा 138 में हमारा चौथा वाला सही रहेगा भासा समर्धिवातावणाम यानि बच्चे भासा कम सीखते हैं जब उनको भासा का समर्धिवातावणाम प्रदान किया जाए तो दोस्तों इसमें लिखा है पत्राधनम यानि पोड़ फॉलियो एक मुधानम चा तो इसमें ल किरा वरते यानि क्राश वर्ड क्राशवर्ड क्राशवर्ड ऺड़ थे तहiban कि लेखा है सब्द ग्यान में इसका उत्तर हुगा एसका पहला वाला, 140 का पहला वाला Евचो 199 का पहला वाला ठीक है दोस्तों अभंधी चलते हैं कोस्टन नमबर 1 facto 101 की और कोस्टन नमबर 141 जो है इसका option हमारा रहने वाला है क्या है उसका option हमारा है सब्द कोश्य ठीक है कोश्य उप्योगा तो हमारा पहला वाला आंसर है 141 का और इसी बार दोस्तों हम लोग चलते हैं 142 की और 142 में लिखा है भासाया आक्षरा धोरी संबंदे स्थापना द्वारा पठस्य अध्यापनम अस्ती तो इसका आंसर जो रहने वाला है ये लिखा 142 का आंसर 141EC का आपिशन है और 143 का हमारा तीसरा वाला सही होगा पाथि पूरक पाठ़न शमय के लिखा है सामगीराप्रवंधन ठीक है दोस्तों इसके बाद हमने 143 का आंसर दे लिया है आपको हमारा गतार 142 ए। कर दोस्तों आपको बताने तिये बिकासी के लिए ठीख तो दोस्तों 144 का हमारा दूसरा वाला सही होगा दोस्तों आपको बता दें यह जो हमारा जो मैंने आंसर दिया है यह ज्यादा सही है आप दोस्तों मैंने बहुत मेहनत की है कोशिश की है और दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि आपको पसंद आया तो दोस्तों इसको लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और दोस्तों मेरे साथ जोड़ करके पढ़के देखें आपको कैसा आनुभव हो रहा है कैसा आपको फील होगा यहां पर बहुत सी वीडियो पड़ी हुई है उनको भी देखेगा ठीक है तो दोस्तों अब हम लोग चलते हैं अपने कोस्य नंबर 145 की ओर तो इसमें लिखा है जो 145 का जो आंसर है हमारा जो हमारा वो है हिंदी राजकी भासा अस्ती हिंदी कैसी है राजकी भासा है तीसरा आप्शन है इसके बाद इसक लिखा त्वासाया की निक्सम नास्ति तो दोस्तों हमारे एक 146 का आंसर है वोourage पहला वहला भासा अनसूचीती भासा वरगे नाश्याति ठीक है और इसके बाद दोस्तों हम चलते हैं 46 का पहला आंसर पहला आनसर है बता दिए लिखा है आपको इसके बाद चलते हैं हम लोग question number 147 को दोस्तों question number 147 जो हमारा है इसका जो answer है के लिखा है कताया वर्णन करत्वा के लिखा है तुद्ध परीबोध परक पश्णि ठीक है तो हमारा चौथा वाला क्या है द्यान देगा तो करिखा है यह अक्षरी धनी समन्वे मद्ध समन्वे का द्यान देगा ठीक इसके बाद दोस्तों 149 जो हमारा आंसर है इसका जो आंसर रहने वाला है यह क्या है ग्रहन कौसली यानि जब हम लोग सुनते हैं तो यह किस चीश का कौसल relevant करता है हमें ए कोज्ड करते हैं, क्यांकि सुनने से, हम कुछ ग्रहंट करते हैं, तो तीसरे वाला हमरा नहीं रहने बाला है, दोस्तो हमारा 450 वाला है, दोस्तो यह चोथे वाले काWebny, का जो आंसर हमारा का is death. है करता है। में एति प्रशं करता। थेंश चाहिए होते हैं 55% यानि इनको चाहिए होते हैं 82 marks पास होने के लिए और दोस्तों हमारे जो general है जो general category से belong करते हैं माफ करना gen यहां पर लिखा हुआ है इनको चाहिए होते है 60% यानि उनको चाहिए होते है 90 marks है दोस्तों मैं बता दूँ आपके अभी अगर कम है एक दो ज्यादा हो रहे हैं तो ज्यादा हो रहे हैं सोग डेकर कम हैं तो घबड़ आए रही ना क्योंकि ऑफिशल नहीं है आप एक दो marks बढ़ सकते हैं तो दोस्तों इस गबड़ आए ना positive यह में सोचँएगा ठीक है तो दोस्तों यह जो answer की है यह मैंने कोशिश की है बहुत ज्यादे स्टीक आपको प्रवाइड की जाए दोस्तों हमारे चैनल को लाइक के लिए सब्सक्राइक लिए दोस्तों आसा है आपके अच्छे माक्षा आएंगे और आप लोग उन्नती करेंगे ठीक है दोस्तों तो आज की आशर की यही पर स् लेते हैं आपसे बिदा नमस्कार बाइए